हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope कि आप अच्छे होंगे और KVS TGT WE की प्रिपरेशन आपकी अच्छी चल रही होगी। अब तो एग्जाम का डेट भी आ गया है जो कि फेब में होना है आपका, फरवरी में 12, 13 या 14 जब भी आपका पड़ जाए, राइट। तो आप अपनी जो तैयारी है उसकी स्पीड और भी बढ़ा दीजिए और जितना हो सके आप लोग क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करें, क्योंकि टॉपिक यहाँ पे अगर आप पढ़ने जाओगे और वो भी डिटेल में पूरा पढ़ने जाओगे, वैसे टॉपिक वाइज ही करिए, बट आप सोचोगे किसी टॉपिक को डिटेल में पढ़ें तो अब उतना टाइम तो बचा नहीं है, इसलिए जितना भी हो सके आप क्वेश्चंस पे फोकस करो, राइट। और यहाँ पे जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आपको हैं उनको आप एक बार ज़रूर देखें और उनसे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हो सकते हैं उनको आप ट्राई करो, ताकि इससे क्या होगा कि आप जो भी आउट ऑफ सिलेबस होगा उसको नहीं पढ़ेंगे, जो भी आपके सिलेबस में है वहीं बस आप इससे पढ़ पाओगे, राइट। तो चलिए हम लोग 2016 का पेपर लिए हैं और इसका पार्ट 1 आज हम लोग करने जा रहे हैं। तो बहुत ही आराम से हम लोग देखेंगे, इसमें बिल्कुल भी इधर उधर की बातें नहीं होंगी, जो भी आपका यहाँ पे क्वेश्चंस होगा बस उसी पे फोकस किया जाएगा, राइट। तो कम समय में मैं चाहूँगा कि आपको अच्छे से डिलीवर कर सकूँ। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो पहला ही क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, which one of the following force is not needed for satisfactory operation of any indicating or measuring instrument. तो देखिए यहाँ पे हमसे मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट का एक क्वेश्चन पूछा हुआ है कि अगर हम कोई इंडिकेटिंग और मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट ले तो उसमें इसमें से कौन सा ऐसा फोर्स है जो नीडेड नहीं है। तो कोई सा भी आप मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट यदि लेते हो और उसमें हम जानते हैं कि एक निडल होता है इंडिकेट करने के लिए जो भी हमारे वोल्टेज या करंट होते हैं उनकी वैल्यूज़ को, तो यहाँ पे इसको हमको आ, किसी भी पॉइंट पर मूव कराने के लिए, मीन्स जो भी वैल्यू वो शो करे उसके लिए एक डिफ्लेक्टिंग टॉर्क की ज़रूरत पड़ती है, राइट। तो यहाँ पे हमको डिफ्लेक्टिंग टार्क की नीड पड़ रही है और जब ये निडल यहाँ से कहीं पे भी किसी पर्टिकुलर करंट या वोल्टेज की वैल्यू पर जाती है तो वहाँ पे जाने के बाद कब हमको ये कोई भी पर्टिकुलर वैल्यू शो करे वहाँ पर उसको रोकने के लिए हमको कंट्रोलिंग टार्क की नीड पड़ती है, राइट। तो कंट्रोलिंग टार्क यहाँ पे नीडेड है और यहाँ पे ये आने के बाद भी अपनी जगह पर ये ऑसिलेट करती रहती है, राइट, आगे पीछे थोड़ा करती रहती है, तो हम वहाँ पे रीडिंग नहीं ले पाते हैं जल्दी। हालांकि कुछ देर के बाद ये रुक जाती है बट इतना जल्दी नहीं रुकती है। तो इस वजह से फॉर क्विक ऑपरेशन इसका जो इसके अंदर ऑसिलेशन है उनको डैम्प आउट करने के लिए हमको डैम्पिंग फोर्स की भी नीड होती है, राइट। तो हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ से हमको डैम्पिंग फोर्स, डिफ्लेक्टिंग फोर्स और, और कंट्रोलिंग फोर्स की रिक्वायरमेंट होती है, जबकि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसकी रिक्वायरमेंट नहीं होती है मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट में। सो थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि हमसे पूछा था not needed, right. तो काफ़ी इजी क्वेश्चन था ये मेजरमेंट का। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, if a Zener diode is made from heavily doped semiconductor, its depletion region becomes very narrow and the structure becomes. तो देखिए जेनर डायोड जो होता है वो वैसे भी हैवली डोप्ड होता है। जैसे अगर हम बात करें किसी नॉर्मल डायोड की, तो नॉर्मल डायोड का यदि हम माने कि कंसंट्रेशन कुछ ऐसा है, राइट, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पे क्या होता है कि ये डिफ्यूज़ होकर के अगर इलेक्ट्रॉन होल्स की तरफ और होल्स इलेक्ट्रॉन्स की तरफ जाते हैं तो यहाँ पे एक डिप्लीशन लेयर बनता है, right, in case of normal diode. लेकिन जब यहीं पे अगर इनको हम हैवली डोप्ड कर दें, मीन्स कंसंट्रेशन ऑफ होल्स और कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को अगर हम इंक्रीज़ कर दें, राइट, अगर हम इंक्रीज़ कर दें यहाँ पे ये पी साइड आपका और ये एन साइड, तो क्या होगा यहाँ पे इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन, तो अब यहाँ से होल्स और इलेक्ट्रॉन्स का जो डिफ्यूजन होता है उसकी वजह से जो डिप्लीशन लेयर बनता है वो इन कंपेरिजन टू दिस वो काफ़ी कम होता है, राइट। यहाँ पे मैं अच्छे से नहीं दिखा पाया हूँ, लेकिन इलेक्ट्रॉन्स का कंसंट्रेशन बढ़ने की वजह से और होल्स का कंसंट्रेशन बढ़ने की वजह से जो डिप्लीशन लेयर होता है वो और भी थीन होता जाता है। लेकिन अब ये बोल रहा है कि if Zener diode is made from heavily doped semiconductor its depletion region becomes narrow. और भी ज़्यादा यदि हम इसको क्या करें, इसका कंसंट्रेशन बढ़ाएं होल्स का और इलेक्ट्रॉन्स का, मीन्स हैवली डोप्ड कर दें, इससे भी मतलब जेनर डायोड से भी अधिक, तो क्या होगा कि ये जो डिप्लीशन रीजन का विड्थ है वो घट रहा है, वो एक टाइम पे क्या हो जाएगा, ओवरलैप भी कर जाता है। और जब ऐसा होता है तो यहाँ पे एक टनलिंग इफेक्ट होती है, उसका काफ़ी स्टेज में कैरेक्टरिस्टिक आपको देखने को मिलेगा कि कुछ देर के लिए तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो है वो कराएगा, राइट, लेकिन कम कराएगा। लेकिन जैसे जैसे हम वोल्टेज को बढ़ाएंगे और पीक पर लेके जाएंगे तो उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में ये इलेक्ट्रॉन्स को फ्लो कराता है। और उसके बाद क्या होता है कि ये थोड़ा सा टनलिंग इफेक्ट की वजह से कुछ देर के लिए डाउन भी होता है और फर्मी एनर्जी लेवल का यहाँ पे कॉन्सेप्ट यूज हुआ होता है कि कुछ देर तक ये क्या करता है, ये थोड़ा सा जो टनल होता है वहाँ पे वो ब्लॉक करता है इलेक्ट्रॉन्स को फ्लो होने पे, कब तक, जब यहाँ पे एक वैली वोल्टेज बोलते हैं वहाँ तक। उसके बाद क्या करता है कि नॉर्मल जैसे डायोड होता है वैसे ये कंडक्ट करना शुरू कर देता है। तो इस रीजन में आप देख सकते हो कि ये नेगेटिव स्लोप होने के कारण यहाँ पे एक नेगेटिव रेजिस्टेंस भी शो करता है, राइट। तो ऐसा कब होता है, टनल डायोड के केस में होता है कि जब कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स और होल्स की, तो ये काफ़ी थिन हो जाता है इसका डिप्लीशन लेयर और कुछ ऐसा कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलता है, राइट। तो टनल डायोड क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा और इसका जो सिंबल है वो कुछ ऐसा होता है, राइट। टनल डायोड का ये आपका एनोड हो गया और ये आपका कैथोड हो गया। तो आप इसको थोड़ा अच्छे से पढ़ लो क्योंकि हर एक प्रीवियस ईयर में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। अब बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। जो अगला क्वेश्चन हमारा है, for the network shown in the following figure the value of V S which makes I naught equals to seven point five milli ampere is. तो हमको देखिए नेटवर्क का क्वेश्चन है, काफ़ी ईजी तो होता ही है, सबसे ईजी होता है यही, बट थोड़ा सा कैलकुलेशन की वजह से टाइम टेकन हो जाता है। यहाँ पे हमसे वी एस की वैल्यू पूछा गया है। तो, तो देखिए नेटवर्क में क्या होता है, जो भी पूछा गया होता है उसको बस सोचिए कि कैसे निकल सकता है, ये वी एस कैसे निकल सकता है। अगर हमको यहाँ की करंट पता चल जाए और ये जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है ओवरऑल वो पता चल जाए, तो हम जानते हैं कि V S is equals to क्या हो जाएगा, यहाँ का जो करंट है, let us suppose ये करंट क्या है, I S है, तो V S is equals to क्या हो जाएगा हमारे पास, ये I S into ये जो भी इसका आर इक्विवेलेंट होगा, राइट, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होगा। तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये देखिए सिक्स और सिक्स क्या है, पैरेलल में है, तो टोटल कितना हो जाएगा, यहाँ से ये वाला तीन हो जाएगा, तीन ओम, और ये तीन और ये चार सीरीज में हो जाएंगे तो सेवन हो जाएगा टोटल। अगर ये टोटल सेवन है और ये सेवन उसके पैरेलल में है तो टोटल कितना हो जाएगा, थ्री पॉइंट फाइव ओम, और यहाँ पे ये जो बनेगा अब ऐसा कुछ रिड्यूस हो जाएगा और थ्री पॉइंट फाइव ओम हो जाएगा ये वाला रेजिस्टेंस। तो अब देखिए थ्री पॉइंट फाइव, एट और ट्वेल्व सीरीज में है तो बारह आठ बीस और ये तीन, टोटल जो आर इक्विवेलेंट आ गया हमारे पास कितना हो गया, twenty three point five ohm, right. अब हमको बस करंट I S निकालना है। करंट I S क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पे, देखिए जैसा कि हमको दिख रहा है कि आई नॉट तो गिवन है ऑलरेडी 7.5 मिली एम्पियर में, राइट, मिली एम्पियर में। तो अगर 6 ओम के क्रॉस 7.5 मिली एम्पियर है तो यहाँ भी 6 ओम है पैरेलल में, तो यहाँ से जो भी करंट आ रही होगी वो दोनों में इक्वल डिवाइड होगी, क्योंकि इक्वल रेजिस्टेंसेस यहाँ पे नजर आ रहे हैं। तो 7.5 इसमें है तो 7.5 इसमें भी जा रहा होगा, ये कंफर्म है। तो टोटल यहाँ से कितना हो गया, इनका अगर दूना कर दो तो 15 ओम हो जाएगा। और 15 ओम होने के बाद यहाँ पे भी तो देखिए ये 7 ओम आ रहा था हमारा और ये भी 7 ओम है, पैरेलल में है और इक्वल रेजिस्टेंसेस हैं। तो 15 अगर सॉरी 15 एम्पियर हो जाएगा मिली एम्पियर, तो 15 मिली एम्पियर यहाँ से करंट फ्लो करा और 15 मिली एम्पियर यहाँ से भी करेगा, तो ओवरऑल यहाँ से कितना जाएगा, 30 मिली एम्पियर, राइट। तो 30 मिली एम्पियर यहाँ से फ्लो कर रहा है मिली एम्पियर, और ये आपका twenty five, sorry, twenty three point five ohm यहाँ पे है। तो अब आराम से आपका वी एस आ जाएगा और वो कितना हो जाएगा, इनको कैलकुलेट करोगे तो 705 मिली वोल्ट आ जाएगा। तो फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। अब बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। जो अगला क्वेश्चन हमारा, in an abrupt P N junction if N is lesser than N D the barrier potential is. यहाँ पे देखिए एन ए जो है वो काफ़ी क्या है, कम है एन डी के कंपेरिजन में, तो हमको बैरियर पोटेंशियल पूछ रहा है। तो जो बैरियर पोटेंशियल होता है वो क्या होता है, simply Q N W square divided by two epsilon S. अब अगर हम बात करें जो यहाँ पे एक्सेप्टर एटम डेंसिटी है और डोनर एटम डेंसिटी, उसमें जो डोनर एटम डेंसिटी वो काफ़ी बड़ा है, और जो एन होता है हमारा वो क्या होता है, N A into N D divided by N A plus N D. यहाँ से अब एन डी अगर काफ़ी ज़्यादा बड़ा है in comparison to N A, तो एन ओ को हम लोग नेग्लेक्ट कर सकते हैं, और एन ए यदि नेग्लेक्ट हो जाए यहाँ से, मीन्स ये जो इनका सम है वो एन डी के ही बराबर आएगा, क्योंकि एन डी काफ़ी बड़ा है एन ए के कंपेरिजन में। मतलब ये 100 है तो ये 1 है, तो 101 आएगा, तो लगभग इसी के बराबर हो रहा है, एन डी के ही बराबर। तो अब ये अगर नेग्लेक्ट हो गया तो एन डी से एन डी कट जाएगा और हमारा एन जो होगा वो एन ए के इक्वल आ जाएगा। तो हमको सिंपली इस फार्मूले में एन की जगह पे एन ए पुट कर देना है, तो इससे हमारा क्या फार्मूला बन जाएगा, V B I is equals to Q N A W square by two epsilon S. तो यहाँ से थर्ड ऑप्शन जो है वो मैच कर रहा है, तो थर्ड ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अब बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, in a full wave rectifier the load resistance R L is equals to two kilo ohm, each diode has idealized characteristic having slope corresponding of 400 ohm, voltage applied to each diode is 240 sine 50 t volt, the peak value of current IDC is. हमको पीक वैल्यू चाहिए, राइट है, पीक वैल्यू चाहिए, पीक वैल्यू करंट डायोड के क्रॉस, और ये डायोड के क्रॉस वोल्टेज गिवन है तो, तो काफ़ी ईजी हो गया हमारा कि अगर हमको यहाँ पे पीक वैल्यू गिवन है डायोड के क्रॉस ऐसे, राइट, यहाँ पे हम कितना गिवन है यहाँ पे 240, 240, देखिए अगर साइन फिफ्टी टी ऐसे करके दिया हो तो इसका मतलब ये कि हमारा पीक वोल्टेज है, और पीक वोल्टेज अगर गिवन है और हमको करंट चाहिए तो सिंपली हमको क्या करना होगा, इसको जो भी इसके क्रॉस रजिस्टर होगा उसको डिवाइड कर देना होगा। तो अब रजिस्टर जो इसके क्रॉस आएगा वो टोटल कितना आएगा, ये जो लोड रेजिस्टेंस है वो और ये जो डायोड का रेजिस्टेंस है वो 400 ओम, राइट। तो यहाँ पे 240, 240 अपान जो लोड रेजिस्टेंस है वो कितना है, टू थाउजेंड और ये फोर हंड्रेड ओम जो डायोड रेजिस्टेंस दोनों को ऐड करोगे तो आप कितना हो जाएगा? ट्वेंटी फोर हंड्रेड और इसको यदि आप सॉल्व करते हो तो कितना आ जाएगा ये? Zero point one ampere right ampere आ जाएगा। तो ये कुछ ऐसा आपका बनेगा मतलब यहाँ पे जीरो पॉइंट वन आ जाएगा। ये मैं डायोड के, डायोड का पीक क्या बोलते हैं कि करंट मैं बता रहा हूँ आपको, राइट है, पीक करंट। तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, राइट। मतलब यहाँ पे जो करंट है उसका जो वेवफॉर्म होगा वो थोड़ा सा सप्रेस हो जाएगा और ये जीरो पॉइंट वन एम्पियर के करीब आएगा। तो जीरो पॉइंट वन एम्पियर यहाँ पे हंड्रेड मिली एम्पियर के इक्वल है। तो फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो है वन जीरो सिक्स, वो क्या है, A plus A B bar plus A B bar C plus A B C D bar simplifies to. तो यहाँ पे देखिए प्रीवियस ईयर में पूछ चुका है, मतलब कि इससे पहले भी जो क्वेश्चन मैं कराया था प्रीवियस ईयर का उसमें भी पूछा था। यहाँ पे ए को यदि हम कॉमन ले लें तो वन प्लस ए तो हो चुका तो ये बी बार हो जाएगा और प्लस ए हो चुका तो बी बार सी हो जाएगा और plus B bar C D bar. अब आप जानते हो कि ए प्लस कुछ भी हो यहाँ पे, A B C D X कुछ भी हो, तो वन के साथ यदि यहाँ पे कुछ भी होता है, राइट, जीरो हो तब भी और वन के साथ वन हो तब भी, अब हमेशा क्या आएगा, ये वन ही आएगा। तो ए ब्रैकेट में हमारा वन हो गया। अब यहाँ पे देखिए डॉट है तो एंड गेट यहाँ पे यूज हुआ है और एंड गेट में हम जानते हैं ए के साथ यदि वन है, मीन्स ए को यदि आप जीरो रखो तो जीरो डॉट वन, वन रखो तो वन डॉट वन, ये क्या हो जाएगा हमारे पास, जीरो और वन जीरो होगा, मतलब यही वाला होगा, और वन इंटू वन क्या होगा, वन, मतलब यही वाला होगा। तो इसका मतलब जो ए है वही बार बार आ रहा है, तो ए हमारा क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा करेक्ट आंसर, चौथा वाला जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। अब बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, इस वजह से इसको मैंने नहीं लिया है। अगला जो क्वेश्चन है वो भी दिख नहीं रहा है, बट थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है कि यहाँ पे लिखा गया है the figure of merit of logic family is often measured in the unit of. तो फिगर ऑफ मेरिट देखिए, जो इसके पहले क्वेश्चन कराया था प्रीवियस ईयर का, उसमें भी पूछा था, जो फिगर ऑफ मेरिट होता है वो क्या होता था, वहाँ पे मैंने बताया था आपको कि प्रोपागेशन डिले होता था इन नैनो सेकेंड्स और इन टू पावर होता था जो कि मिली वाट में होता था, राइट। तो अब नैनो और मिली को मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, ten to the power minus nine nano होता है और ten to the power minus three milli हो गया, और यहाँ पे वॉट है और इंटू सेकेंड है। तो आप जानते हो कि वॉट का मतलब क्या, पावर का यूनिट और सेकंड का मतलब टाइम का यूनिट। तो पावर इंटू टाइम क्या होता है, एनर्जी होता है, और एनर्जी को हम लोग किसमें मेजर करते हैं, जूल में मेजर करते हैं। और ये ten to the power minus nine और ten to the power minus three कितना हो जाएगा, ten to the power minus twelve हो जाएगा। और ये हो गया आपका पीको, राइट, पीको जूल। तो पीको जूल जो है वो आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। तो फर्स्ट ऑप्शन इसमें पीको जूल दिया गया है तो वो आपका करेक्ट हो जाएगा। तो प्रोपागेशन डिले इनटू पावर, ये क्या होता है हमारा फिगर ऑफ मेरिट होता है, राइट। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है one zero nine, one of the following logic gate can be called as universal gate. तो इसमें से कौन से यूनिवर्सल गेट कहलाते हैं, तो आपको पता होगा, ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछ चुका है और काफ़ी एग्जाम में पूछ चुका है। तो जो नैंड और नॉर होते हैं ये क्या होते हैं हमारे यूनिवर्सल गेट होते हैं, और एंड और और नॉट ये तीन क्या होते हैं हमारे बेसिक गेट होते हैं, राइट। हो सकता है आपकी बार यही पूछ दे। और एक्स और और एक्स नॉर जो होते हैं, एक्स नॉर ये हमारे स्पेशल लॉजिक गेट होते हैं, राइट, स्पेशल लॉजिक गेट होते हैं। तो काफ़ी इजी क्वेश्चन था। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, the concentration P N of holes in N type semiconductor is. तो यहाँ पे हमको concentration of P N of holes पूछा है in case of N type semiconductor. तो इसको मैंने करा रखा है आपके लिए। यहाँ पे इन इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की यदि हम बात करें तो N plus N A equals to P plus N D होता है, जहाँ पे एन क्या है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, पी क्या है होल्स डेंसिटी है, और एन ए क्या है एक्सेप्टर एटम डेंसिटी और डोनर एटम डेंसिटी है यहाँ पे। अब according to mass action law हम जानते हैं N into P equals to N I square होता है, जिसमें कि एन आई क्या है हमारा इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, पी इज इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं, N I square by N due to, according to this equation. और यहाँ पे जो अगर हम सबस्क्रिप्ट एन ले लें फॉर एन टाइप सेमीकंडक्टर तो पी एन क्या हो जाएगा, N I square by N N, right. और हमको यही पी एन पूछा है कि हम इसको क्या लिख सकते हैं। अब देखिए अगर हम एन टाइप सेमीकंडक्टर की बात करें तो वहाँ पे क्या होता है कि जो एक्सेप्टर एटम डेंसिटी होता है वो जीरो होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स वहाँ पे होते हैं तो डोनर एटम उनको हम लोग बोलते हैं, तो डोनर एटम डेंसिटी वहाँ पे क्या होता है मौजूद होता है, जबकि जो एक्सेप्टर एटम डेंसिटी होते हैं वो ना के बराबर होते हैं तो वो जीरो होता है। तो अगर हम इसमें वो पुट कर दें एन ए की जगह पे जीरो, तो एन इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, पी प्लस एन डी हो जाएगा। तो N is equals to P plus N D हो गया। हमने सबस्क्रिप्ट एन लिया है for N type semiconductor. So in N type semiconductor N N जो होता है, मतलब जो आपका यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होता है एन टाइप सेमीकंडक्टर में, आपको पता है कि वो ज़्यादा होता है क्योंकि मेजोरिटी में होता है एन एन, और जो होल्स होता है वो माइनॉरिटी में होता है, तो जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वो काफ़ी अधिक होता है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे भी ये जो होल्स का कंसंट्रेशन है उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो एन एन जो होगा वो एन डी के इक्वल हो जाएगा, राइट। अब एन एन यदि एन डी के इक्वल होगा और यहाँ पे अगर हम लोग एन एन की जगह पे एन डी पुट कर दें तो जो पी एन है वो किसके बराबर हो जाएगा, P N N I square by N D. So यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो P N is equals to N I square by N D है थर्ड ऑप्शन में, वो क्या हो जाएगा आपका करेक्ट हो जाएगा। अब बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, the colour code for 47 ohm resistor with 1% tolerance would be. यहाँ पे colour code of 47 resistance resistor पूछा है विथ 1% टॉलरेंस। तो देखिए आप यहाँ पे आपको याद भी रहता है बीबी रॉय ग्रेट ब्रिटेन वगैरह करके, ठीक है, आपने जैसे भी याद किया हो किया हो, बट आप एक बार सिंपली अपने मन में ये चार पांच बार पढ़ भी जाया करो, क्योंकि हो सकता है कभी कभी आप ब्लैक ब्राउन में ब्लैक और ब्लू ऐसे जब कई सारे एक ही तरह के आ जाते हैं तो उसमें थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है। जैसे यहाँ पे ग्रीन है और यहाँ पे ग्रे है, राइट, तो इसमें दिक्कत हो सकता है। तो आप सिंपली याद रखो black brown red orange yellow green ऐसे ही पढ़ करके, और ब्लू वायलेट ग्रे और वाइट गोल्ड सिल्वर और लास्ट में आपका प्लेन। तो यहाँ पे अब आपको देखना होता है कि फर्स्ट बैंड जो होता है, सेकेंड बैंड, थर्ड बैंड तक के लिए हमको आ, क्या देखना होता है। टोटल यहाँ पे एक और बैंड यहाँ पे होता तो उसको हम लोग काउंट करते, लेकिन सेकेंड बैंड के बाद आपका मल्टीप्लायर यहाँ पे दे दिया गया है। तो देखिए फर्स्ट बैंड जो शुरू होता है ये भी हम लोग थोड़ा सा गलती कर देते हैं कभी-कभी कि वन से शुरू कर देते हैं, पता होता है कि जीरो से होगा लेकिन माइंड से निकल जाता है और वन से शुरू कर देते हैं, वन टू थ्री ऐसे करने लगते हैं। बट ये आपको बस ध्यान देना है कि जो बैंड का हम यहाँ पे काउंटिंग करते हैं वो ब्लैक के लिए जो शुरू शुरुआत से करते हैं वो जीरो से शुरू करते हैं, तो जीरो वन टू से हमको वाइट तक आना है नाइन तक, राइट। ऐसे ही टोटल तीन बैंड के लिए हम लोग देखते हैं। उसके बाद आपका मल्टीप्लायर आ जाता है, उसके बाद टॉलरेंस, राइट। तो यहाँ पे हमको मल्टीप्लायर तो केवल फोर्टी सेवन लिखा है, इसका मतलब दो ही बैंड हमको दिया गया है और अगर हम लोग मल्टीप्लायर की बात करें तो यहाँ पे टेन के पावर में क्या है, जीरो है, क्योंकि टेन के पावर जीरो वन होता है और फोर्टी सेवन इंटू वन करेंगे तो फोर्टी सेवन ही आएगा और प्लस माइनस एक परसेंट का टॉलरेंस है। तो टेन के पावर जीरो देखिए जो मल्टीप्ला मल्टीप्लायर है उसकी वैल्यू वन होती है और जैसे हमने आपको बताया कि यहाँ जीरो से शुरू करते हैं वैसे ही मल्टीप्लायर में भी हम टेन के पावर जीरो से शुरू करते हैं, फिर टेन के पावर वन, फिर टेन के पावर टू, ऐसे हम लोग टोटल कहाँ तक आते हैं, सात तक आते हैं, वायलेट तक, राइट। और यहाँ पे हमको टेन के पावर जीरो ही दिया गया है वन, तो इसका ब्लैक हो जाएगा, राइट। और उसके बाद वन परसेंट का टॉलरेंस है जो कि शुरू होता है ब्राउन से, मतलब एक आपका गैप होने के बाद, ठीक है, ब्लैक को छोड़ के बाद, छोड़ने के बाद जो ब्राउन है वहाँ से वन परसेंट, टू परसेंट, उसके बाद आपका ग्रीन का है point five, point two five, point one zero, point zero five. उसके बाद अधिकांशतः अगर टॉलरेंस पूछता भी है तो गोल्ड का पूछता है और सिल्वर का, बस इसमें पूछ दिया है आपका यहाँ पे वन परसेंट, राइट, जो कि ब्राउन का है। तो गोल्ड और सिल्वर का आपको याद रखना है फाइव परसेंट और टेन परसेंट, यही अधिकांशतः पूछता है अगर टॉलरेंस पूछता भी है तो, राइट। तो यहाँ पे वन परसेंट किसका है, देखिए ब्राउन का है, राइट, और मल्टीप्लायर ब्लैक का है, और फोर सेवन मतलब येलो फोर और सेवन सेकेंड वाले बैंड में वायलेट का है। तो ये किससे मैच कर रहा है आपका फोर्थ ऑप्शन में, जो कि येलो, वायलेट, ब्लैक, ब्राउन। ये आप एकदम एक बार याद कर लो क्योंकि याद करने वाला ही है, और ये अगर पूछ दिया तो आपके एक नंबर पक्के हो जाते हैं। अब बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है, in a UJT relaxation oscillator the value of R B B is five kilo ohm and stand off ratio N is equals to zero point six at I E is equals to zero, the value of R B two is. तो ये तो सिंपल होता है, सिंपली यहाँ पे R B one upon R B one plus R B two is equals to, यही हमारा क्या होता है, स्टैंड ऑफ रेशियो होता है। ये मैंने आपको करा भी रखा है यहाँ पे। मीन्स अगर यूजेटी रिलैक्सेशन ऑसिलेटर की बात करें तो कुछ ऐसा होता है, पी टाइप और एन टाइप से मिलकर बना होता है। एन टाइप लाइटली डोप्ड होता है, पी टाइप हैवली डोप्ड होता है, और ये लाइटली डोप्ड होने के कारण यहाँ पे हमको कुछ रेजिस्टेंस मिलता है, क्योंकि अगर यहाँ पे कैरियर कंसंट्रेशन मौजूद नहीं होंगे तो करंट का फ्लो अच्छे से नहीं होगा और ये एक इसमें कुछ रेजिस्टेंस नजर आएंगे। इनको हम दो पार्ट में तोड़ भी लेते हैं। जब आप इसको पूरा पढ़ोगे तो आपको रीजन समझ में आएगा। और यहाँ पे हमको कुछ इस तरीके का सर्किट हम बना लेंगे, तो यहाँ का जो वोल्टेज होगा, अगर ये वी वी बी है, राइट, वी बी बी है, और तो यहाँ का जो वोल्टेज है, वोल्टेज डिवाइडर से हमको पता चल जाएगा, वो कुछ इतना आएगा, राइट, वो कुछ इतना आएगा। अब यहाँ से R B one upon R B one plus R B two को एक साइड कर लो और वी बी बी को एक साइड कर लो, तो हमको ये जो मिलता है रेशियो, इसी को हम लोग बोलते हैं स्टैंड ऑफ रेशियो, राइट, जिसको हम ईटा से रिप्रेजेंट कर दिए। अब इसकी वैल्यू हमको गिवन है जीरो पॉइंट सिक्स, राइट। तो हमको क्या बताना है सिंपली, हमको यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, क्वेश्चन में पूछा गया है value of R B two, तो आर बी टू यहाँ से हम लोग निकाल सकते हैं, ये आर बी टू रहा, ये रहा, राइट। तो यहाँ पे देखिए आर बी टू चाहिए हमको, आर बी वन पता है five kilo ohm, five kilo ohm, R B two चाहिए, और ईटा की वैल्यू हमको पता है जीरो पॉइंट सिक्स, तो आर बी टू आराम से निकल जाएगा two kilo ohm, right. So second third option जो इसका है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, a certain differential amplifier has differential voltage gain 2000 and common mode gain of 0.2, the CMMR is in decibel is. तो common mode rejection ratio C M M R हमको पूछ रहा है इन डेसिबल। तो जो कॉमन मोड रिजेक्शन रेशियो होता है वो क्या होता है आपका, जो कॉमन मोड रिजेक्शन रेशियो होता है वो आपका होता है सिंपली जो डिफरेंशियल गेन होता है वो अपान कॉमन मोड गेन होता है वो, राइट। तो ये कितना हो जाएगा, डिफरेंशियल जो वोल्टेज गेन है वो आपको दिया गया है two thousand, two thousand divided by जो कॉमन मोड गेन है वो कितना है 0.2, लेकिन हमको तो डेसिबल में पूछा गया है तो हम लोग क्या कर देंगे ट्वेंटी लॉग, ट्वेंटी लॉग ले लेते हैं उसका, और ये कितना हो जाएगा two thousand upon zero point two. इसका मतलब, अ, ये हो जाता है कि ये टोटल, अ, 2 है, तो यहाँ पे हम लोग इसको ten to the power minus one कर लेते हैं और इसको ऊपर भेज देंगे, तो ये एक जीरो यहाँ पे बढ़ा देगा और ये सिंपली कितना हो जाएगा 10,000 या ten to the power four लिख सकते हैं। और आप देख सकते हो कि यहाँ पे ट्वेंटी इन टू यहाँ पे फोर लॉग हम लोग ऐसे लिख सकते हैं फोर लॉग टेन, और ये बेस टेन है तो बेस टेन अगर बेस बराबर होता है तो ये वन हो जाता है लॉग की वैल्यू, तो यहाँ पे वन हो जाएगा और ट्वेंटी इंटू फोर कितना हो जाएगा eighty decibel, right, eighty decibel. So eighty decibel इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो पहला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। अब बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपको दिख नहीं रहा है, यहाँ पे लिखा गया है which one is a not gate, right. मैं आपको पढ़ के बता रहा हूँ कि ये not gate इसमें से पूछा गया है कौन सा है। तो देखिए not gate कैसा होता है, not gate कुछ इस तरीके का यदि हम बात करें, यहाँ पे, यहाँ पे हम इनपुट दे रहे हैं, राइट, इनपुट, और यहाँ पे हम सपोज करें कोई वोल्टेज है प्लस फाइव वोल्ट जो कि यहाँ पे दिया गया है, राइट। तो यहाँ पे अगर हम आउटपुट लेते हैं यहाँ पे, तो अब देखिए जब हम यहाँ पे इनपुट देते हैं जीरो पहले, राइट, कोई भी इनपुट नहीं देते हैं तो क्या होगा, अगर कोई भी इनपुट नहीं देंगे तो यहाँ पे कोई भी करंट फ्लो नहीं होगी। यहाँ पे आई बी करंट है और आई बी अगर करंट नहीं फ्लो रही तो जो आई सी करंट होती है वो आई बी पे ही डिपेंड करती है, तो आई बी जो होगा वो भी, सॉरी आई सी जो होगा वो भी जीरो हो जाएगा। तो ये जो फाइव वोल्ट है वहीं क्या आ जाएगा हमारा यहाँ पे आउटपुट पे आ जाएगा, ठीक है। जब यहाँ पे कोई वोल्टेज ड्रॉप ही नहीं है तो ये जो पाँच वोल्ट है वो टोटल यहाँ पे आ जाएगा, तो ये फाइव वोल्ट हो जाएगा। तो इनपुट हमने जीरो वोल्ट दिया और आउटपुट हमको फाइव वोल्ट मिल रहा है, इसका मतलब कि ये not gate की तरह वर्क कर रही है। मतलब not gate क्या बोलता है, अगर हम इनपुट लो है तो आउटपुट हाई होगा, और आउटपुट अगर यदि इनपुट अगर यहाँ पे हम लोग हाई कर दें, अगर फाइव वोल्ट कर दें, राइट, तो क्या होगा यहाँ पे, अ, इससे करंट फ्लो होगी, राइट, करंट फ्लो होगी, वो क्या होगी, let us suppose वो करंट आईसी है, तो यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप कितना होगा, यहाँ पे देखिए, अ, ये क्या हो जाएगा, ये कंडक्ट भी कर जाएगा, राइट, ये कंडक्ट कर जाएगा, तो ये ग्राउंड है हमारा, ये जीरो वोल्ट पे है तो ये भी जीरो वोल्ट पे होगा, तो फाइव डिवाइडेड बाई ये जो आरसी है वो क्या हो जाएगा, आईसी हो जाएगा, राइट, आईसी। अब इसके क्रॉस ड्रॉप कितना होगा, आरसी से अगर मल्टीप्लाई कर दे तो ड्रॉप हमारा फाइव वोल्ट का हो जाएगा, यहाँ पे फाइव वोल्ट का ड्रॉप अगर हो गया माइनस में तो प्लस फाइव और माइनस फाइव यहाँ पे जो आउटपुट होगा वो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। वी आउटपुट हमारा जीरो अगर आ गया, देखिए अगर हमने आउटपुट सॉरी इनपुट अगर हमने हाई दिया तो आउटपुट हमारा लो आ गया, इसका मतलब ये not gate की तरह वर्क कर रहा है। तो थर्ड ऑप्शन जो है, जो मैंने अभी फिगर बनाया था, वो एक not gate की तरह काम करता है। जब हम उसको आउटपुट को यहाँ पे लेते हैं, वहीं अगर आउटपुट हम यहाँ पे लेते हैं तो ये एक बफर की तरह काम करता है, राइट, बफर की तरह। तो बस आप इसका सर्किट याद रखना कि अगर यहाँ पे आउटपुट बनाया हमने तो not gate की तरह काम कर रहा है, और यहाँ पे अगर हमने आउटपुट बनाया तो ये बफर की तरह काम कर रहा है, राइट।
बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, for the frequency response of a band rejected filter as shown in the figure the omega naught is. यहाँ पे देखिए हमको रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पूछा गया है, वो भी किसका, बैंड रिजेक्ट फिल्टर का, मीन मीन्स बैंड स्टॉप फिल्टर का। आप देख भी सकते हो फिगर यहाँ बनाया गया है। मतलब ये क्या करता है, कुछ, कुछ आपके रेंज में, फ्रीक्वेंसीज के रेंज में आपके फ्रीक्वेंसी को ये पास नहीं होने देता है, राइट। जैसे कि यहाँ से यहाँ तक के, यहाँ से यहाँ तक के फ्रीक्वेंसीज को ये पास नहीं होने देता है, बाकी लो फ्रीक्वेंसी और हाई फ्रीक्वेंसी को पास होने देता है। तो इसको हम लोग बोलते हैं band stop, band stop filter, right, या बैंड रिजेक्ट फिल्टर। और इसमें जो हमारा रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी होता है ओमेगा नॉट, वो क्या होता है, जो यहाँ पे लोअर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी होती है और जो हायर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी होती है उसका क्या होता है, ये प्रोडक्ट होता है in under root, right. So resonant frequency जो होती है वो अपर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी और लोअर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी का प्रोडक्ट होता है इन अंडर रूट। तो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, करेक्ट हो जाएगा। अब बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है for a series silicon diode configuration below the current ID is. यहाँ पे हमसे ये करंट पूछी गई है आईडी, और यहाँ पे हमको एक डायोड दिया गया है सिलिकॉन डायोड, राइट। तो सिंपली हम लोग करंट निकाल देते हैं, क्या हो जाएगा यहाँ पे, के वी एल के सी एल हमको लगाना है, ये तो काफ़ी ईजी क्वेश्चन बन गया। यहाँ पे 8 वोल्ट का ड्रॉप है तो यहाँ पे 8 हम लोग लिखते हैं क्योंकि ये प्लस से निकल रहा है तो हम प्लस पोलैरिटी यहाँ पे लगा दिए। आगे हम जाते हैं तो यहाँ पे सिलिकॉन डायोड है, अब कुछ दिया तो है नहीं कि ये आइडियल है या फिर क्या है। अगर आइडियल नहीं दिया है तो बाय डिफॉल्ट हम इसको जीरो पॉइंट सेवन ले लेंगे क्योंकि सिलिकॉन जो डायोड होता है उसका ब्रेकडाउन वोल्टेज कितना होता है जीरो पॉइंट सेवन। तो यहाँ पे हम लोग जीरो पॉइंट सेवन वोल्ट का ड्रॉप लेते हैं डायोड के क्रॉस, और यहाँ पे आई आर है ये, तो आई आर और आई डी दोनों बराबर ही हैं, हमको यही करंट चाहिए। तो I R is equals to क्या है, आई डी है, क्योंकि कहीं भी यहाँ पे ब्रांच डिवाइड तो हुआ नहीं है। तो यहाँ पे ड्रॉप कितना होगा, I D into two point two two kilo ohm, तो I D into two point two two kilo ohm इतने का ड्रॉप होगा इज इक्वल्स टू ज़ीरो। अब जैसे ही आप यहाँ पे आई डी को कैलकुलेट करोगे तो वो आपका सिंपली कितना आ जाएगा, जब आप इसमें वैल्यूज़ वगैरह पुट करोगे तो ये हो जाएगा eight minus minus zero point seven divided by two point two के, तो आप देखोगे कि ये सिक्स पॉइंट सिक्स टू के करीब आएगा, राइट। तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड वाला option six point six three milli ampere. और यहाँ पे अगर आइडियल डायोड होता तो आप यहाँ पे जीरो पॉइंट सेवन को नेग्लेक्ट कर देते, राइट। तो जैसा भी आपको दिया हो, वैसे यहाँ पे दिया नहीं तो आप डिफॉल्ट में जीरो पॉइंट सेवन हमेशा मान के चलना। अब बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है, in the process of fabricating monolithic integrated circuit. ये क्वेश्चन एक्चुअली मैंने जब देखा, इसको पढ़ा, थोड़ा सर्च किया तो मुझे बस इतना दिखा कि, कि मोनोलिथिक इंटीग्रेटेड सर्किट क्या है और उनके लिमिटेशंस क्या हैं। तो यहाँ पे हमको मिला कि so the monolithic integrated circuit refer to a single stone or a single crystal. The single crystal means a single silicon chip as a semiconductor material on the top of which all the passive and active components are connected, right? तो मुझे भी थोड़ा सा इसके लिए पढ़ना पड़ा था यहाँ पे। तो मेरे हिसाब से एक the active and passive components are fabricated on the same clip, ये इसका क्या हो जाना चाहिए, करेक्ट आंसर हो जाना चाहिए। तो मेरे हिसाब से सेकंड ऑप्शन इसका क्या हो जाना चाहिए, करेक्ट हो जाना चाहिए। आप इसको एक बार देख लेना, मैं भी इस पर श्योर नहीं हूँ। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा 118 नंबर का, आपको दिख नहीं रहा होगा लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे लिखा है the two transistor equivalent circuit of S C R is. तो हमको S C R silicon control rectifier का यहाँ पे सर्किट बताना है, इनमें से कौन से है इन ऑप्शंस में से। तो ये uh, इसके पहले वाले भी प्रीवियस ईयर में मैंने आपको बता रखा है कि सिंपली ये क्या होता है, पी ऐसे एन पी, ठीक है, पी एन पी, और यहाँ पे फिर साइड में N P N, P N P और एन पी एन ट्रांजिस्टर से मिलकर के ये बना होता है यहाँ पे, राइट। और आप देखोगे कि यहाँ पे क्या होता है, गेट होता है, गेट टर्मिनल, और यहाँ पे एनोड हो गया आपका, राइट, और यहाँ पे क्या हो गया, कैथोड। इसका सिंपली सिंबल आप ऐसे दिखा सकते हो, इसका सिंबल ऐसे होता है, cathode anode, right. Two transistor मतलब कि आपका ये जो ऑप्शन है इसमें से देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये पी एन पी है और फिर ये वाला जो है एन पी एन है। तो ये सर्किट जो है आपको शो कर रहा है एस सी आर, ठीक है, सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर को। तो थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, the frequency of oscillations produced by the Colpitts oscillator shown in the figure is. आपको क्वेश्चन शायद दिखना रहा हो ये भी। तो कॉलपिट ऑसिलेटर के लिए हमसे पूछा है the frequency of oscillations produced by the Colpitts oscillator. तो कॉलपिट ऑसिलेटर का जो फ्रीक्वेंसी होता है वो कितना होता है, वो होता है one upon two pi under root L C equivalent. जितने भी ऑसिलेटर हैं इस टाइप के, अधिकांशता करके आपको क्या पूछा जाता है, फ्रीक्वेंसी, ठीक है, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन यही पूछा जाता है आपसे। तो आपको हर एक का याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे हमको सी इक्विवेलेंट फाइंड करना होता है। देखिए आप इसके डेरिवेशन में जाएंगे तब आपको पता चलेगा कि कैसे कैसे चीज़ें आई हैं, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो यहाँ पे सी इक्विवेलेंट जो होगा, ये जो सी वन है वो और ये जो सी टू है, C one C two divided by C one plus C two, right. अब यहाँ से आपको सी इक्विवेलेंट मिल जाएगा, सी इक्विवेलेंट, और आपको एल सॉरी एल की वैल्यू आपको यहाँ से गिवन है हंड्रेड माइक्रो हेनरी। जब आप इसमें सी इक्विवेलेंट और एल की वैल्यूज पुट करोगे तो आप देखोगे कि ये लगभग point five two seven into ten to the power minus sorry ten to the power six आएगा, ओके। तो यहाँ से फाइव ट्वेंटी सेवन किलो हर्ट्स आपका क्या हो जाएगा आंसर, जब पॉइंट को आप यहाँ पे लेके जाओगे तो फाइव ट्वेंटी सेवन करीब ये रहा आपका फाइव ट्वेंटी एट किलो हर्ट्स। तो आपको ये फार्मूला याद रखना है कॉलपिट ऑसिलेटर के लिए, frequency of oscillation one upon two pi under root L into C equivalent, right. बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, the current ratio I two by I for the circuit shown. यहाँ पे हमको करंट रेशियो बताना है, this I two by I. तो इंडक्टर के केस में हम जानते हैं जैसे रजिस्टर में हम करंट डिवाइडर लगाते हैं वैसे यहाँ भी लग जाता है। तो हमको अगर आई टू ये वाला करंट चाहिए तो हम क्या करेंगे, पहले तो जो टोटल करंट आ रही है वो लिख लेते हैं, और जिसका हमको पता करना है उसको ना लिख करके हम लोग जिसको नहीं पता करना उसका इंडक्टेंस लिख लेते हैं L one divided by total यहाँ पे और इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, जो हमको चाहिए आई टू ही चाहिए था, राइट। तो अब देखेंगे कि जब इस आई को हम लोग यहाँ पे लेकर आएंगे तो I two by I one हो जाएगा और ये हमारा क्या हो जाएगा, L one upon L one plus L two I two by I one हो जाएगा। तो काफ़ी ईजी क्वेश्चन था। तो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा 121, in the interconnection of ideal source shown in the following figure, it is known that 60 volt source is absorbing power. Which of the following can be the value of the current source I? इस करंट सोर्स I की वैल्यू हमसे पूछा है और बोला है कि it is known that the 60 volt source is absorbing power. ये जो 60 वोल्ट का सोर्स है वो पावर को एब्जॉर्ब कर रहा है। तो अगर मैं थोड़ा सा बड़ा बनाऊं इसको तो प्लस माइनस यहाँ पे करंट सोर्स ऐसे हो गया, यहाँ पे प्लस माइनस और ये आपका आई, राइट। और यहाँ पे जो ये वोल्टेज सोर्स है वो करंट को क्या कर रहा है, एब्जॉर्ब कर रहा है। ये 60 वोल्ट का है। तो एब्जॉर्ब करने का मतलब क्या हो गया, सॉरी पावर को एब्जॉर्ब करने का क्या मतलब हो गया कि माइनस से ये निकलेगा, राइट, और प्लस में एंटर करेगा। और डिलीवर करने का मतलब कि प्लस से क्या करता है, ये निकलता है और माइनस में एंटर करता है। तो यहाँ पे अगर ये एब्जॉर्ब कर रहा है तो देखिए जो पूरी सर्किट है उसमें जो पावर जो हमारा एब्जॉर्ब हो रहा है, राइट, वो क्या होगा, इक्वल्स टू पावर जो भी हमारा डिलीवर हो रहा है। ये टेलिगन्स थ्योरम हमको बताती है। तो जो भी पावर एब्जॉर्ब हो रहा होगा, जो भी पावर डिलीवर हो रहा होगा, कंफर्म है कि उतना ही पावर एब्जॉर्ब हो रहा होगा कहीं ना कहीं। तो अब देख लेते हैं कहाँ कहाँ पे एब्जॉर्ब हो रहा है। अब देखिए ये पोलैरिटी क्या है, प्लस माइनस यहाँ पे वोल्टेज की, और ये पैरेलल में है इस सर्किट के, राइट। तो यहाँ पे भी यही पोलैरिटी का यहाँ पे आ जाएगा वोल्टेज। तो इसका मतलब कि ये जो करंट सोर्स है ये भी क्या कर रही है, हमारी पावर को एब्जॉर्ब ही कर रही है। अगर ये एब्जॉर्ब कर रही है तो क्योंकि प्लस में एंटर कर रही है करंट और माइनस से निकल रही है, तो ये दोनों तो एब्जॉर्ब कर रही है, कन्फर्म हो गया। अब इस सर्किट में हमको पता करना है कि और क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं। यहाँ पे ये करंट दे दिया है, देखिए यहाँ पे, तो इसका मतलब कि ये प्लस से निकल रही थी, ठीक है, माइनस में एंटर कर रही है, तो इसका मतलब ये डिलीवर कर रही है, ये डिलीवर कर रही है। और ये 20 वोल्ट है और ये आपका 12 एम्पियर है, राइट, और ये 60 वोल्ट है। तो आप यहाँ पे अगर केवीएल लगा दो, राइट, यहाँ पे, तो आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पे अगर आप केवीएल लगा दो तो ये 60 है माइनस ट्वेंटी, तो बचा कितना, 40। यहाँ पे आ जाएगा आपका 40 वोल्ट, किस डायरेक्शन में, ऐसे प्लस माइनस पोलरिटी ये होगी, ताकि ये 60 और 20 40 हो जा रहा है, राइट, 60 में से 20 गया 40, तो यहाँ पे अगर 40 कर दो तो इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा। तो आप केवीएल लगा करके ये वाला वोल्टेज पता कर सकते हो। अगर ये वोल्टेज पता चल गया तो यहाँ का पावर पता चल जाएगा। और ये देखिए पोलरिटी प्लस और माइनस की है, इसका मतलब यहाँ से करंट निकल रहा है प्लस से, तो ये भी डिलीवर कर रहा है, ये भी डिलीवर कर रहा है, ये भी पावर को डिलीवर कर रहा है, और ये दोनों क्या कर रहे हैं, एब्जॉर्ब कर रहे हैं। इतना चीज़ तो पता चल गया। अब आपको क्या करना है, अब आपको सिंपली, अ, यहाँ पे, अ, निकाल लेना है कि कितना पावर डिलीवर हो रहा है। तो यहाँ पे फोर्टी इंटू ट्वेल्व करोगे तो आप कितना आएगा, बारह चौके अड़तालीस, मतलब 480 वाट। और यहाँ पे यही करंट जा रही है, ये जो 12 एम्पियर की यहाँ पे जा रही है, तो बारह दूनी के चौबीस, बीस वोल्ट में जब जाएगी तो 240 वाट यहाँ पे डिलीवर कर रही है और 480 वाट यहाँ पे डिलीवर कर रही है। तो टोटल कितना हो गया, जीरो और आठ चार बारह, चार दो छः एक सात, सात सौ बीस वाट टोटल डिलीवर हो रही है यहाँ पे। अब कितना एब्जॉर्ब कर रहे हैं ये, राइट, कितना एब्जॉर्ब हो रही है। और देखिए यहाँ पे अगर 12 एम्पियर की करंट यहाँ पे जा रही है, राइट, 12 एम्पियर की करंट यहाँ पे जा रही है, इसका क्या मतलब है कि यहाँ से 12 एम्पियर की करंट जा रही होगी, तो अगर ये करंट आई है तो इसमें कितना जा रही होगी, 12 में से ये आई तो ले गया, बचा खुचा यहाँ पे आया 12 minus I, right, 12 minus I current यहाँ से फ्लो करेगा। तो इसका मतलब यहाँ से जो करंट फ्लो करेगा उसको हम लोग क्या नाम दे देते हैं, आई एक्स या आई कुछ भी नाम दे दो, आई एक्स नाम दे दिया हमने। तो आप बताइए कि ये जो आई है वो किसके बराबर हो जाएगा, ये आई एक्स हो गया ना, तो आई जो होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, ये देखिए ट्वेल्व, सॉरी ये जो आई है वो किसके बराबर हो जाएगा, ट्वेल्व माइनस आई एक्स। इसका मतलब कि जो करंट आपकी आएगी वो कंफर्म है कि 12 से छोटी ही होगी, तो 12 से छोटी केवल एक ही इसमें करंट है 10 एम्पियर, तो 10 एम्पियर आराम से इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने आपको 720 वाट दिखा दिया है कि कितना है पावर को ये डिलीवर कर रही है। तो अब आप 10 एम्पियर रख करके देख लो, जब यहाँ पे आप 10 एम्पियर रखोगे इसकी जगह पे, आई की जगह पे, तो ये 60 वोल्ट इसके क्रॉस है ही, तो 60 दहा में कितना हो गया 600 वाट ये एब्जॉर्ब कर रही है। और अगर इधर 10 एम्पियर की करंट जा रही है और 20 एम्पियर के पीछे से आ रही है तो इधर कितना जाएगा, 2 एम्पियर, तो 60 दूनी के 120 वाट ये एब्जॉर्ब करेगी। तो टोटल देखिए 720, टोटल 720 वाट ये एब्जॉर्ब कर रहे हैं, ऐसे भी आपका सही हो गया। तो 10 एम्पियर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, the Boolean function y is equals to A B plus C D is to be realized using only two input NAND gates. The minimum number of gates required are. तो यहाँ पे हमसे मिनिमम नंबर ऑफ गेट पूछा गया है, right, minimum number of gate. तो हम लोग कैसे बताएँ, y is equals to A B plus C D है, तो हमने ए ले लिया और बी ले लिया, उसके बाद सी ले लिया और डी ले लिया, राइट। और नैंड गेट का ही हमको यूज़ करना है, ये ध्यान रहे। तो हमने ये देखिए नैंड गेट एक लगा दिया यहाँ पे, और यहाँ पे भी हमने एक नैंड गेट लगा दिया, और ये हो गया आपका ए बी और ये हो गया आपका सी डी, राइट। अब यहाँ से आप क्या पाओगे, नैंड गेट है, इसका मतलब ए डॉट बी उस पर एक बार हो जाएगा, और यहाँ पे सी डॉट डी और उस पर भी बार हो जाएगा, राइट। तो अब यहाँ से अगर हम क्या करें, इनको अगेन एक नैंड गेट से पास कराएँ, क्योंकि हमको केवल नैंड गेट का ही यूज़ करना है, तो क्या आउटपुट मिलेगा हमको, अगेन नैंड गेट है तो ये मिल जाएगा जो भी है ए बी बार, उसमें डॉट लग जाएगा सी डी बार। लेकिन अब देखिए कि ये, अ, नॉट का, अ, सिंबल है, तो यहाँ पे हम लोग एक और बार लगाएंगे, तो ओवरऑल अभी क्या हो जाएगा, डी मॉर्गन प्रिंसिपल से अगर एक बार के ऊपर बार है तो डॉट की जगह पे प्लस हो जाता है, तो ये हो जाएगा आपका A B plus C D, bar पे बार, बार पे बार, और ये बार जो होता है वो क्या हो जाएगा आपका, बार से बार कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमको मिल जाएगा simply A B plus C D. तो यही हमको आउटपुट मिल रहा है, y is equals to, right, यही हमारा वाई है। तो कितने नैंड गेट हमको यूज़ करने पड़े टोटल, 1 2 और 3, ठीक है। तो थर्ड सेकंड ऑप्शन में दिया गया है कि मिनिमम 3 गेट रिक्वायर्ड होंगे इसके लिए, तो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, करेक्ट हो जाएगा। अब बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, the impedance of a series L C R circuit at resonance is. तो ये तो फिर से बच्चों वाला क्वेश्चन है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। थर्ड ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अ ट्रायक इज, ट्रायक क्या है हमारा, तो देखिए ट्रायक का क्या मतलब होता है, ट्रायक एक्चुअली मतलब होता है Triode, triode, triode for alternating, जो एसी इसमें है वो क्या है, alternating current, right, alternating current. तो ये तो हमारा हो गया ट्रायोड का मतलब। और ये क्या होता है, थ्री टर्मिनल डिवाइस है जिसमें आप देखोगे कि back to back, back to back क्या होते हैं, यहाँ पे ये देखिए थोड़ा यहाँ पे इस पेन से अच्छे से बन नहीं पा रहा है, राइट। ये हमारा क्या हो गया, M T one, M T two इसको नाम दे देते हैं। तो यहाँ पे दो से सी आर जो होते हैं वो क्या होते हैं, बैक टू बैक कनेक्टेड होते हैं, और ये दोनों डायरेक्शन में क्या कर सक, क्या हो सकता है, ट्रिगर हो सकता है। मीन्स एक बार जब ये आ, देखोगे कि ये क्या होगा फॉरवर्ड बायस में, तो ये रिवर्स बायस में होगा। एक बार ये आपका फॉरवर्ड बायस में होगा और ये रिवर्स बायस में होगा, तो जिस जब जिस जिस टाइम पे जो फॉरवर्ड बायस में होगा वो कंडक्ट करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा दूसरा वाला। तो इस तरीके से हम देखेंगे कि ये दोनों डायरेक्शन में ट्रिगर हो सकता है, इस वजह से ये एक बाईलैटरल डिवाइस है। तो फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका, करेक्ट हो जाएगा। ओके, अब बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, the current gain of a Darlington pair in common emitter configuration is approximately. तो करंट गेन हमको पूछा गया है Darlington pair in common emitter configuration is approximately. तो यहाँ पे मैंने करा भी रखा है कि जो डार्लिंगटन पेयर है वो क्या होता है, सिंपली दो ट्रांजिस्टर होते हैं, देखिए यहाँ पे इन्हीं का पेयर होता है। और इसमें क्या है कि ये दोनों जो ट्रांजिस्टर हैं, अगर हम सपोज कर लें कि इनका जो करंट गेन है बीटा और इनका भी करंट गेन बीटा है इसका, राइट। वैसे अभी फ़िलहाल में हमने बीटा वन बीटा टू ले लिया है। तो अब क्या होगा कि हमको पता है कि जो आई यहाँ पे क्या है, एक्चुअली ये आई बी वन है, अच्छे से दिख नहीं रहा है, यहाँ पे आई बी वन है, यहाँ से आप बेस समझ लीजिए, ये बेस है, कलेक्टर है, और ये रहा आपका इमीटर, और यहाँ पे इमीटर यहाँ है और ये कलेक्टर है और ये बेस है। तो जो आई ई वन होता है वो क्या होता है, I C one plus I B one, ये तो आपको पता ही है। अब यहाँ से हम लोग जानते हैं कि आई सी इक्वल्स टू क्या होता है, बीटा ए बी, तो beta one I B one हमने लिख दिया, इससे one plus beta one I B हो जाएगा हमारा। अब यहाँ पे बीटा जो होता है वो काफ़ी बड़ा होता है इन कंपेरिजन टू वन, जैसे 99 के करीब होता है, तो वन अगर उसमें हम ऐड कर दे तो लगभग 99 ही हुआ, तो बीटा आई बी वन इसको लिख सकते हैं। अब हम जानते हैं जो आई ई टू है, यहाँ पे जो आउटपुट है, हमको क्या चाहिए, करंट गेन चाहिए, तो जो आउटपुट ये है और ये जो इनपुट है, राइट, मतलब आई ई टू यहाँ पे इमीटर है, इसका करंट, और आई बी वन यहाँ पे जो बेस है पहला वाला, तो आई बी वन यही हमको चाहिए, राइट। तो ये अगर हमको चाहिए तो हमको आई ई टू कितना पता है, आई ई टू जो होगा वो आ, जो आई ई टू होगा, यहाँ से आई ई टू वो कितना होगा, जैसे यहाँ पे आई ई वन आपने पता किया B B one beta one I B one, वैसे ही सिमिलरली आई ई टू भी क्या हो जाएगा, beta two I B two जो यहाँ पे करंट है, राइट। अब जो आई ई वन है वो किसके बराबर है, आई ई वन, देखिए आई ई वन जो यहाँ पे है वही यहाँ का बेस करंट है, तो आई बी टू के बराबर है, राइट। तो हम लोग अब I E two upon I B one लिखना शुरू करेंगे। आई ई टू हमारा क्या होता है, beta two I B two यहाँ से, और I B one, right, I B one है यहाँ पे। अब यहाँ पे आई बी टू हम जानते हैं कि किसके बराबर है, आई बी टू।
वो आई ई वन के बराबर है जो इसका आउटपुट है फर्स्ट वाले का, तो वहाँ पे हम आई ई वन लिख सकते हैं, राइट। अब यहाँ से हम जानते हैं कि आई ई वन किसके बराबर है, beta one I B one के, तो हम यहाँ पे beta one I B one लिख देंगे, तो आई बी वन से आई बी वन कट जाएगा और ये आ जाएगा आपका बीटा वन बीटा टू। और अगर बीटा वन और बीटा टू इक्वल हैं, सो let us suppose वो बीटा के ही बराबर हैं, तो क्या हो जाएगा करंट गेन आपका बीटा स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बीटा स्क्वायर। तो डार्लिंगटन पेयर के केस में जो कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन होता है उसके केस में करंट गेन जो होता है वो आपका बीटा स्क्वायर होता है। तो आई होप कि यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अब इससे के जो अगले क्वेश्चन है फर्दर हम अगले वीडियो में करेंगे। ओके, तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक बार ज़रूर लाइक करिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, tata, bye bye.